Hello friends, welcome to my channel Spirit Education. This is Sujata. हम vocab सीख रहे हैं फ्रेंड्स। vocab में आज हम फोबिया रूट से बनने वाले कुछ वर्ड करेंगे और सभी वर्ड्स इंपॉर्टेंट है जो मैं आज आपको कराऊंगी। मोस्टली ये वर्ड जो है फोबिया एक रूट आती है, डर के लिए आती है और ये वर्ड, अम, वन वर्ड में मोस्टली पूछे जाते हैं और आज हम वही वर्ड करेंगे। ओके फ्रेंड्स, आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं क्लास को। Let's start. ये आज हमारी एक्स सीरीज स्टार्ट हो रही है और डब्लू सीरीज हमारी कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड्स। तो आज हम एक्स सीरीज को स्टार्ट कर रहे हैं और इसी में आते हैं कुछ phobia word, root word. Okay friends, अभी मैंने रूट वर्ड लिए हैं फोबिया से और इनको ध्यान जरूर दीजिएगा और नोट डाउन करती रहिए नोटबुक में। Let's start. आज का हमारा वर्ड है जेनोफोबिया। फोबिया रूट वर्ड आता है डर के लिए, सभी में ये, अ, रूट है और फोबिया रू-, रूट वर्ड जो आता है ये डर के लिए आता है, इसका मीनिंग होता है डर। ओके फ्रेंड्स, और ये सफिक्स ऐड हुआ है इसमें, प्रीफिक्स इसमें ऐड हुआ है जीनो, जीनो और फोबिया। ओके फ्रेंड्स, तो दोनों से मिलके बना xenophobia. A deep dislike of foreigners, a deep dislike of foreigners, जो फॉरेनर होते हैं, जो विदेशी होते हैं, अजनबियों से डर के लिए ये रूट आती है जीनोफोबिया। अजनबियों से डर के लिए आती है जीनोफोबिया। फोबिया आता है डर और जीनो जो फॉरेनर होते हैं, फॉरेनर को नापसंद करना, अजनबी से डर लगना, विदेशियों को नापसंद करने के लिए आती है, विदेशी से डर के लिए आती है ये रूट, रूट वर्ड जीनोफोबिया। सभी वर्ड इंपॉर्टेंट है, ध्यान जरूर दीजिएगा, मैंने इंपॉर्टेंट वर्ड ही लिए हैं, एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा एक्रोफोबिया। एक्रोफोबिया, एक्रोफोबिया आता है, फोबिया रूट वर्ड है, डर के लिए आता है। Acro, fear of air, fear of air के लिए आता है, जिसे हवा से डर लगता है, हवा से डर के लिए आती है एक्रोफोबिया। ओके फ्रेंड्स, एक्रोफोबिया आती है हवा से डर के लिए। नेक्स्ट है agoraphobia. Agoraphobia fear of open space, खुली जगह से डर लगने के लिए, जिसे खुली जगह से डर लगता है, फियर ऑफ ओपन स्पेस, जो खुला स्थान होता है, खुली जगह होती है, उससे डर लगने के लिए आती है agoraphobia. Okay friends, agoraphobia. Next है हमारा हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया जो वर्ड आता है fear of water, fear of water के लिए आता है, जिसे पानी से डर लगता है। हाइड्रो, हाइड्रो जल के लिए आती है, वाटर के लिए आते हैं, आ, याद हो जाएगा इजीली। फोबिया डर के लिए आता है और हाइड्रो वाटर के लिए आता है कि फियर ऑफ वाटर, पानी से डर लगने के लिए आता है हाइड्रोफोबिया। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है वर्ड हमारा क्लेस्ट्रोफोबिया। क्लेस्ट्रोफोबिया जो वर्ड आता है ये आता है वन वर्ड में फियर ऑफ क्लोज्ड प्लेस, जो बंद स्थान होते हैं, बंद जगह होती है, उन जी कुछ लोगों को बंद जगह से डर लगता है, जो बंद बंद जगह होती है उनसे डर लगने के लिए आता है claustrophobia. Okay friends, next word है साइनोफोबिया। साइनोफोबिया आता है फियर ऑफ डॉग्स, जिन्हें कुत्तों से डर लगता है, फियर ऑफ डॉग्स, कुत्तों से डर लगने के लिए आता है। बहुत लोग होते हैं जिन्हें कुत्तों से डर लगता है, कुत्ते पसंद नहीं होते, डॉगी पसंद नहीं होते हैं, उनसे डर लगता है, उनके लिए आता है वर्ड वन वर्ड में साइनोफोबिया। साइनोफोबिया आता है फियर ऑफ डॉग्स के लिए। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड है बिब्लियोफोबिया। बिब्लियोफोबिया, फोबिया हमारा रूट वर्ड है, डर के लिए आते हैं बिब्लियो, बुक्स, जिन्हें बुक्स से डर लगता है, फियर ऑफ बुक्स, किताबों से डर लगने के लिए आता है बिब्लियोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है नेक्रोफोबिया। नेक्रोफोबिया, फोबिया हमारा रूट वर्ड है, डर के लिए आता है नेक्रो, जिन्हें मुर्दों से डर लगता है, बॉडी से, डेड बॉडीज होती हैं उनसे डर लगता है, fear of dead bodies, fear of dead bodies से जिन्हें डर लगता है, मुर्दों से डर लगता है, नेक्रोफोबिया आता है उनके लिए। नेक्स्ट है बैथोफोबिया। बैथोफोबिया आता है जिन्हें गहराई से, डेप्थ से डर लगता है, fear of depth, fear of depth, जिन्हें गहराई से डर लगता है उनके लिए वर्ड आता है बैथोफोबिया। वन वर्ड में हम कहेंगे बैथोफोबिया। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा मिथोफोबिया। मिथोफोबिया, मिथ आता है भ्रम के लिए, झूठ के लिए, मिथ के लिए। फोबिया हमारा रूट वर्ड है डर के लिए, जिन्हें झूठ बोलने से डर लगता है, झूठ से डर लगता है, fear of telling lie, telling lie झूठ के लिए आता है, जिन्हें झूठ से डर लगता है, झूठ बोलने से डर लगता है, उनके लिए आता है मिथोफोबिया। कुछ लोगों को झूठ बोलना पसंद नहीं होता, झूठ से उन्हें बहुत डर लगता है, वो झूठ से बहुत दूर होते हैं, मिथोफोबिया। ओके फ्रेंड्स, उनके लिए आता है वन वर्ड में आएगा मिथोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ओक्लोफोबिया। ओक्लोफोबिया आता है इरेशनल फियर ऑफ क्राउड्स, जो भड़की हुई भीड़ होती है, मॉब, एंग्री क्राउड के लिए आता है वर्ड मॉब। उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, मॉब का होता है, जो एक भड़की हुई भीड़ होती है, एंग्री मॉब होती है, उसके लिए वर्ड आता है ओक्लोफोबिया। ओके फ्रेंड्स, ओक्लोफोबिया आता है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एंग्लोफोबिया। एंग्लोफोबिया आता है fear of English, fear of English, जिन्हें इंग्लिश से डर लगता है, इंग्लिश से डर लगता है। एंग्लो जो हमारा वर्ड है और फोबिया हमारा रूट वर्ड है, डर के लिए आता है एंग्लो, इंग्लैंड से आया है एंग्लो, और वहीं से हमारा इंग्लिश का ओरिजिन हुआ है, वहीं से प्रादुर्भाव हुआ है इंग्लिश का। Fear of English, England and English thing, English से डर के लिए या इंग्लिश से संबंधित किसी भी चीज़ से डर लगने के लिए आता है एंग्लोफोबिया। जो इंग्लिश से संबंधित कोई भी चीज़ होती है उससे डर के लिए आता है एंग्लोफोबिया। ओके फ्रेंड्स, तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। एक एंग्लो सैक्सन पीरियड है जिसमें जहाँ से एंग्लो से इंग्लैंड का प्रादुर्भाव हुआ वहीं से इंग्लिश आई है। तो काफ़ी लंबी हो जाएगी क्लास, मैं इसके बारे में समझाने लगी तो। ओके फ्रेंड्स, तो एंग्लो आप शॉर्ट में ऐसे समझ लीजिए कि एंग्लो इंग्लैंड को कहते हैं और इंग्लैंड से ही हमारा इंग्लिश का प्रादुर्भाव हुआ है, ओरिजिन हुआ है। ओके फ्रेंड्स, जो वहाँ के लोग थे, वहाँ के लोग जो इंग्लिश बोलते थे वहीं से हमारे इंग्लिश की ओरिजिन हुई है। ओके फ्रेंड, तो फियर ऑफ इंग्लिश, इंग्लिश से डर लगने के लिए आता है एंग्लोफोबिया। नेक्स्ट है एंग्लोमैनिया। मैनिया एक रूट वर्ड आता है पागलपन के लिए। ओके फ्रेंड्स, इससे भी मैं आपको वर्ड कराऊंगी मैनिया से। आज हमने फोबिया वर्ड से किए हैं और मैनिया पागलपन के लिए आता है एंग्लोमैनिया, एंग्लो इंग्लिश और मैनिया पागलपन, जिसे इंग्लिश का पागलपन होता है, इंग्लिश का जुनून होता है, इंग्लिश सीखने का जुनून होता है, उसकी धुन सवार हो जाती है, अंग्रेजी से संबंधित किसी भी चीज़ की धुन सवार होना, अंग्रेजी को सीखने की धुन सवार होना, उसका पागलपन होना, जुनून होना, उसके लिए वर्ड आता है fond of English things. English से संबंधित चीज़ों को पाने की जिसको इच्छा होती है, धुन होती है, एक जुनून हो जाता है, उसके लिए वर्ड आता है एंग्लोमैनिया। ओके फ्रेंड, तो हमने आज ये कुछ वर्ड सीखे जो रूट वर्ड थे और सभी इम्पोर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए। इनसे आने वाले मैंने मोस्टली सभी वर्ड ले लिए हैं, जो कुछ वर्ड रह गए होंगे, मिस हो गए होंगे तो मैं आगे आपको करा दूंगी। ओके फ्रेंड, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने दोस्तों में से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सभी लाभ उठा सकें इसका। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching, take care, bye bye.